हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का ड्रिम मिशन पर मैं विकास कुमार आप सभी का स्वागत करता हूँ आज हम दादा साहभ फाल के पुरुसकार 2022 की सभी विजयताओं को यहाँ पर इंक्लूट करेंगे इनकी सुरुवात कब हुई पहली विजयता कौन रही कौन सा प् पहली मूभी कौन से थी इन सभी के बारे में आपको यहाँ पर हम डिटेल से बताएंगे तो चली यहाँ पर बिनादेरी के सुरू करते हैं दादा साहभ फाल के पुरुसकार 2022 की सूचियों से तो यह रहे दादा साहभ फाल के देख लिजए यहाँ पर आपके चीत्रों में दिखाया गया है यह जो है भारत के पहले डारेक्टर थे इन्होंने पहली फिल्म इन्होंने ही बनाई थी तो इन्हीं के सम्मान में पुरुसकार प्रतेक वर्स दिया जाता है यानि हर एक साल दिया जाता है इस साल यानि 2022 में इनको मतलब दादा साहभ फाल के पुरुसकार का बावनमा संस्क्रेन जो है वो दिया गया इनकी विजेता जो है घोसित कर चुकिए तो इस साल जो है दादा साहिब फाल के पुरुषकार जो है दोस्तों तेहां पर देखी आशा पारिक जी ये रही आशा पारिक जी आपकी जो की एक्ट्रिस है इसे जो है कॉमनली हिट गल के नाम से जो है इनको जाना आता है 1992 में इनको पदमिस्री अवार्ड भी मिल चुका है आपको बता दे कि यह जो है 2022 में जो दादा साहब फाल के पूरुसकार मिला है यह 2020 का एडिशन वाला है क्योंकि कोरोना काल के कारण जो है वो आपके पूरुसकार घोसित नहीं किये गए थे चलिए अगला देखते हैं यहाँ पर दखिए दादा साहब फालके पुरुसकार के शुरुवात कब हुई थे दोस्तों यहाँ पर दखिए 1969 में जो है इनकी शुरुवात हुई थे और फर्स्ट विनर जो है कौन रहे थी तो यहाँ पर दखिए देविका रानी आपको तस कितने होती है दोस्तों यहाँ देखिए 10 लाक रुप्या कैश और एक गोल्डेन लोटस जो की स्वर्न कमल जिसको बोला आता है तो यह दिया जाता है जेखिए आपको चीत्र में जैसा दिखाया गया है तो यह 2022 वाले थे अब देखिए यहाँ पर आपको यहाँ पर बता द रहे हैं क्योंकि जो है एक्जाइम के दृष्टी से महत्पून है तो जो एक क्यावनमा दादा साहिब फाल के पुरुषकार थे उनके विजयता कौन थे तो साउथ के सूपर स्टार रजनी कांत जिन्होंने जो है 2019 वाला एडिशन को जो है वो जीता था रजनी कांत यहाँ बढ़ते हैं वेस्ट फिल्म अफ दी यर जो है किसको मिला यह फिल्म पुस्पा और मिला है वेस्ट फिल्म ऑ09 क्योंकि दोस्टो यर आप लोगों नहीं देखिया तो इससें जरूर देख लिजे आगला देखिए यहाँ पर बेिश्ट एक्टर कौन रहे तो रर्न्वीर सि यहां पर देखिए आपके तस्वीर में है किरती शेनन तो उमीद करते हैं कि यह आपको प्रेजेंटेशन पसंद आ रहा होगा आप पूरा वीडियो को देखने का प्रियास किजिए ताकि आपको पूरा याद हो सके आगे बढ़ते हैं हम दोस्तो देखिए आप अगले में है दादा साहिब फालके पुरुषकार जो है वो शुरुवात हुए थी 1969 में लेकिन पहली फिल्म जो है कब बनाई थी दादा साहिब फालके ने 1913 में यानी 1913 में पहली फिल्म बनाई थी राजा हरिश्चंद्र ये रहे राजा हरिश्चंद्र भारत के एक महान सत्यवाधी राजा आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं किसे जो है क्या क्या मिला देखिए यहाँ पर दादा साहर फाल के पुरुसकार के अवार्ड में तो बेस्ट फिल्म ऑप दे यर यानि इस साल के सबसे बेहतरिन फिल्म कौन रही तो पुसपादी राइस यानि मैं जुकेगा नहीं सा और बेस्ट फिल्म जो है अभी तक किन को मिला है तो शीरसा को वाके में सांदार फिल्म थे शीरसा बेस्ट एक्टर कौन रहे तो रनवीर सिंग बेस्ट एक्टरिस कौन रहे तो कीरती सैनन बेस्ट डिरेक्टर कौन रहे केन गोश और यहाँ पर देखिए बेस्ट कराते रहेंगे जो आपको 100% में मदद करेंगे तो ड्रीम मिशन से जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद थैंक्यू